तो ये लीजिए फ्रेंड्स, रेडी हो गई है हमारी Punjabi kadhi pakoda. Hello friends, welcome to Bhavika's kitchen. मैं हूँ भाविका चावला फ्रॉम कोल्हापुर। मैं लेती हूँ कुकिंग और बेकिंग क्लासेस। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर करने वाली हूँ वो समर सीज़न में स्पेशली बनाई जाती है। वो एक कड़ी की रेसिपी है। जी हाँ दोस्तों, that is Punjabi kadhi pakoda. चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो kadhi pakoda बनाने के लिए सबसे पहले हम पकोड़े बनाएंगे। उसके लिए हम लेंगे ये 2 प्याज फाइनली चॉप किया हुआ लिया है मैंने। इसमें मैं डालूंगी 1 टीस्पून ज़ीरा। ये लिया है मैंने 1 इंच अदरक का टुकड़ा, इसको मैंने कीस लिया है। और ये फाइनली चॉप ग्रीन चिलीज। ये है sabut dhaniya जिसे मैंने रोस्ट करके क्रश किया हुआ है। ये है पुदीना फाइनली चॉप किया हुआ। अब हम डालेंगे थोड़ी सी हल्दी, हरा धनिया, थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर, 1 teaspoon salt. इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें जाएगा ये 1 cup besan. अब इसमें मैं पानी डालूंगी, थोड़ा थोड़ा करके डाल के इसका हम बैटर रेडी करेंगे। इसमें डालूंगी मैं ये ½ टीस्पून सोडा। अब मैं इसका बैटर रेडी करूंगी। आप पानी थोड़ा थोड़ा ही डालिएगा। ये देखिए, इस तरीके का बैटर आपका रेडी होना चाहिए।
इसमें अराउंड मेरा हाफ कप ही पानी गया है। अब हम इसकी पकौड़े बनाना स्टार्ट करते हैं। ये तेल गरम हो गया है, अब मैं इसमें पकौड़े फ्राई कर दूंगी। मैं ये बड़े बड़े डालूंगी इसमें, क्योंकि हमें इन पकौड़ों को डबल फ्राई करना है, इसलिए मैं बड़े बड़े डम्पलिंग्स डाल दूंगी। ये देखिए, इस तरह बड़े बड़े बनाने हैं आपको। इनको फिर हम एक बार सेकंड टाइम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, मैंने बड़े बड़े पकौड़ों को इस तरीके से हाफ हाफ कर दिया है। ये अंदर से अभी तक कच्चे हैं और अब हम इनको डबल फ्राई करेंगे। यहाँ पे मैंने ऑयल रखा है, ये गर्म हो गया है। सेकंड टाइम फ्राई करने से ये एकदम क्रिस्पी और करारे हो जाएंगे। ये देखिए, बिल्कुल क्रिस्पी करारे फ्राई हो चुके हैं। सो हमारे पकौड़े रेडी हो चुके हैं। अभी हम कढ़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। कढ़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम बनाएंगे मट्ठा। उसके लिए हमें चाहिए ये 1 कप दही और ये छोटी सी वाटी 1/4 कप हमें दही लगेगी। इसमें डालेंगे हम 1 टीस्पून सॉल्ट, थोड़ी सी हल्दी और ये जाएगा बेसन। ये जाएगा अराउंड 3 टेबलस्पून बेसन। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके इसका अच्छा सा स्मूथ बैटर बनाएंगे। ये देखिए, जिस कप से मैंने दही लिया था उसमें ही मैंने पानी डाला है। ये 1 कप भर के आपको पूरा पानी लगेगा। इसमें थोड़ा ये और आधा कप पानी जाएगा।
ये देखिए, बिल्कुल इस तरीके से पतला बटर मिल्क ये मट्ठा आपको रेडी करना है। सबसे पहले मैं डालूंगी ऑयल 2 टेबलस्पून। इसमें जाएगा ये ज़ीरा, इसमें डालूंगी ये अदरक। अदरक को मैंने पीस लिया है, हाफ इंच का टुकड़ा। ये है लहसुन, इसको मैंने अच्छे से कूट लिया है, यहाँ कूट लीजिए या क्रश कर लीजिए। ये मैंने लिया है ओनियन, इसको भी मैंने कीस लिया है। या तो आप ओनियन फाइनली चॉप कर दीजिए या ग्रेटर से ग्रेट कर लीजिए। इसमें आपको ओनियंस को फाइनली ग्रेट ही करना है, because ये जो कढ़ी बनती है वो एकदम स्मूथ बनती है। उसके लिए आप ऑनियंस को ग्रेट कर लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अब मैं इसमें डालूंगी ये है crushed धनिया, साबुत धनिया, इसे भी मैंने कूट के अच्छे से क्रश किया है। हमें ऑनियंस को ब्राउन नहीं करना है, लेकिन इसको थोड़ा सा हम सौते कर लेंगे 5 to 6 minutes के लिए। अब मैं इसमें डालूंगी ये एक टमाटर, इसको भी मैंने अच्छे से ग्रेट कर लिया है। टमाटर ऐड करते ही हम इसमें सारे मसाले डाल देंगे। ये 1 टीस्पून जाएगा हरा धनिया, ये थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ा सा नमक। नमक हम बाद में एडजस्ट कर लेंगे क्योंकि हमने मट्ठे में भी नमक डाला है। अच्छे से मसालों को सौते करेंगे। ये देखिए, इसे मैंने 6-7 मिनट के लिए पकाया है। ये बिल्कुल ड्राई ग्रेवी जैसा फॉर्म हो गया है। अब मैं इसमें डालूंगी ये मट्ठा जो हमने बनाया था, दही और बेसन। अब गैस को फास्ट कर देंगे।
ये मट्ठा जब तक बॉयल होना स्टार्ट नहीं होता तब तक आपको गैस को फास्ट ही रखना है। जैसे ये बॉयल होना स्टार्ट करेगा हम गैस स्लो कर देंगे और इसे ढक के 20 से 25 मिनट के लिए पकने के लिए रख देंगे। ये 1 कप मैंने पानी लिया है, ये मुझे थोड़ी गाढ़ी लग रही थी इसलिए मैं 1 कप पानी और डाल देती हूँ। अब इसे बॉयल आने देंगे फास्ट गैस पर। ये देखिए, जब तक इसमें बॉयल नहीं आता आपको कंटिन्यूसली घुमाते रहना है। एक बार बॉयल आ जाएगा फिर हम गैस को स्लो करेंगे, ढक के 20-25 मिनट के लिए रख देंगे। लेकिन बॉयल आने तक आपको इसे कंटिन्यूस घुमाना है। ये देखिए, इस तरीके से बॉयल आना स्टार्ट हो गया है। अब हम गैस को कर देंगे स्लो और उसको ढक के 20 से 25 मिनट के लिए पकने रख देंगे। उसके बाद 25 मिनट्स के बाद ये थोड़ी और थिकन हो जाएगी, तब हम पानी डाल के थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे। ये देखिए 25 मिनट्स हो गए हैं और हमारी कढ़ी पक के रेडी हो गई है। लेकिन ये बहुत थिक लग रही है तो मैं इसमें आधा कप पानी और डाल रही हूँ, because हम जब इसमें पकौड़े ऐड करेंगे तो ये और ज़्यादा थिकन हो जाएगी। हमारी कढ़ी बिल्कुल रेडी हो गई है। अब मैं इसमें ये पकौड़े डाल दूँगी और इसे 1-2 बॉयल आने देंगे और हम इसे सर्व करेंगे। सर्व करते वक्त हम इसके ऊपर एक तड़का लगाएंगे। इसके लिए जो आप दही यूज़ करेंगे वो बहुत ही ज़्यादा खट्टी होनी चाहिए, तभी आपका रिजल्ट अच्छा आएगा। अब हम इसका तड़का बनाएंगे। ये पैन में मैं लूँगी थोड़ा सा ऑयल, ये डाल दूँगी मैं सूखी लाल मिर्च, इसमें जाएगा थोड़ा सा हींग। ये देखिए कढ़ी पकौड़े को मैंने बाउल में निकाल दिया है और जो मैंने तड़का बनाया था वो इसके ऊपर डाल देंगे।
और इसे हम गार्निश कर देंगे हरे धनिए से। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, रेडी हो गई है हमारी पंजाबी कढ़ी पकोड़ा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने कमेंट्स दें, अपना फीडबैक दें। Thank you for watching.